हेलो फ्रेंड्स, सभी को नमस्कार। Welcome back to my YouTube channel. साथियों, आज की वीडियो प्राथमिक शिक्षक संघ उत्तर प्रदेश से संबंधित है। साथियों, प्राथमिक शिक्षक संघ उत्तर प्रदेश ने महानिदेशक स्कूल शिक्षा को एक पत्र लिखा है, जिसमें उन्होंने सभी शिक्षकों का एक दिन का वेतन काटने के संबंध में बात की है। कोरोना से शहीद शिक्षकों हेतु प्राथमिक शिक्षक संघ के सदस्य शिक्षकों का एक दिन का वेतन काटे जाने के संबंध में मांग पत्र। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि यदि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप मेरा YouTube channel अवश्य सब्सक्राइब करें, जिससे आपको इसी प्रकार की वीडियो जो सीधे-सीधे बेसिक शिक्षा विभाग के टीचर से संबंधित होती हैं उनके नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें। और अगर आप चाहते हैं कि आपको इस प्रकार की वीडियो का लिंक आपके व्हाट्सएप या टेलीग्राम पर उपलब्ध हो तो मैंने इसके लिए व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप भी बनाए हैं। दोनों ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो देखते हैं प्राथमिक शिक्षक संघ ने अपने लेटर में क्या मांग की है। उत्तर प्रदेश प्राथमिक शिक्षक संघ सेवा में महानिदेशक स्कूल शिक्षा उत्तर प्रदेश लखनऊ। विषय: कोरोना महामारी एवं पंचायत चुनाव के कारण उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषदीय विद्यालयों के शहीद हुए शिक्षक, शिक्षा मित्र, अनुदेशक, विशेष शिक्षक एवं चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों की आर्थिक सहायता के संबंध में। महोदय, सादर अवगत कराना है कि मार्च 2020 से कोविड 19 महामारी के प्रकोप से उत्तर प्रदेश प्रभावित है। कोविड 19 महामारी की प्रथम लहर में कोविड से बचाव हेतु संसाधन उपलब्ध कराने हेतु उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा मुख्यमंत्री राहत कोष में आर्थिक सहायता हेतु समाज के सभी वर्गों से अपील की गई थी। सरकार की अपील के अनुसार उत्तर प्रदेश के बेसिक शिक्षकों ने अपने एक दिन के वेतन, जिसकी धनराशि लगभग छिहत्तर करोड़ रुपए थी, मुख्यमंत्री राहत कोष में दान दी थी। इसके अतिरिक्त भी उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा कोविड 19 महामारी से बचाव हेतु धनराशि की व्यवस्था करने हेतु प्रदेश के शिक्षक व कर्मचारियों की माह जनवरी 2020, जुलाई 2020 एवं जनवरी 2021 से दे महंगाई भत्ते की किस्तों की धनराशि का भुगतान रोका गया है, जिसमें मात्र बेसिक शिक्षकों के रोके गए महंगाई भत्ते की धनराशि 2000 करोड़ रुपए से अधिक है। इस प्रकार शिक्षकों द्वारा अपने कर्तव्यों का सत्यनिष्ठा से पालन करने के साथ-साथ कोरोना महामारी में सरकार को निरंतर आर्थिक सहयोग भी किया है। परंतु कष्टप्रद है कि इस कोरोना महामारी में शिक्षकों को बंद विद्यालयों में बैठने को विवश किया गया तथा अनेक गैर शैक्षणिक कार्यों में भी लगाया गया। लेकिन कोरोना महामारी हेतु सरकार द्वारा बनाए गए उक्त कोष से शिक्षकों को कोविड से बचाव हेतु कोई भी सामग्री उपलब्ध नहीं कराई गई।
कोरोना महामारी के बीच ही शिक्षकों को बिना किसी सुरक्षा उपकरण के पंचायत चुनाव कराने हेतु भेज दिया गया, जिसका परिणाम यह रहा कि प्रदेश के 1621 से अधिक शिक्षक असमय ही काल के गाल में समा गए। 16 मई 2021 के बाद भी शिक्षकों की मृत्यु की सूचना प्राप्त हो रही है। संगठन द्वारा 16 मई 2021 को अपने शहीद हुए 1621 शिक्षक एवं कर्मचारियों के परिवारों को एक करोड़ रुपए मुआवजा, सरकारी नौकरी एवं पेंशन देने हेतु आठ सूत्रीय मांग पत्र सरकार को भेजकर अनुरोध किया गया, परंतु माननीय मंत्री जी द्वारा दिनांक 19 मई 2021 को एक प्रेस नोट जारी करके मात्र तीन शिक्षकों की मृत्यु की पुष्टि की गई तथा शिक्षक संघों द्वारा प्रेषित सूची को भ्रामक बताया गया। माननीय मंत्री जी का यह बयान अत्यंत कष्टप्रद है। इस बयान से प्रदेश के लाखों शिक्षकों की भावनाएँ आहत हुई हैं। सरकार द्वारा सही शिक्षक एवं कर्मचारियों के परिवारों को राहत प्रदान करने हेतु एक करोड़ रुपए मुआवजा राशि देने में विलंब किया जा रहा है। दूसरी ओर मृतकों के शोक में डूबे परिवार आर्थिक तंगी से जूझ रहे हैं। विशेषकर शिक्षा मित्र, विशेष शिक्षक व अनुदेशक, जिनके परिवारों को नौकरी अथवा पेंशन की वर्तमान में कोई व्यवस्था नहीं है, उनके परिवार अपनी आय के स्रोत व अपने प्रियजन के चले जाने के कारण तड़प रही हैं। ऐसे में उत्तर प्रदेश प्राथमिक शिक्षक संघ अपने दिवंगत साथियों के परिवारों की तड़प को मूक दर्शक बनकर नहीं देख सकता। उत्तर प्रदेश या प्राथमिक शिक्षक संघ ने निर्णय लिया है कि कोरोना महामारी की प्रथम लहर में शिक्षकों से ली गई छिहत्तर करोड़ रुपए की आर्थिक सहायता की भांति प्रदेश के उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद विद्यालयों में कार्यरत उत्तर प्रदेश प्राथमिक शिक्षक संघ के सदस्य शिक्षकों का एक दिन का वेतन काटकर एक कोष की स्थापना करते हुए समस्त धनराशि उसमें विभाग द्वारा जमा करा दी जाए तथा 1 अप्रैल 2021 से 31 मई 2021 के मध्य दिवंगत हुए सभी शिक्षक, शिक्षा मित्र, अनुदेशक, विशेष शिक्षक एवं चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों के जायज वारिसों के खातों में समानुपात में स्थानांतरण कर दी जाए। यदि कोई कार्यरत शिक्षक एक दिन का वेतन देने हेतु असमर्थ अथवा असहमत होने की दशा में जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी अथवा वित्त एवं लेखा अधिकारी बेसिक शिक्षा को लिखित प्रार्थना पत्र देता है तो उसका वेतन न काटा जाए। आपको पुनः अवगत कराना है कि संगठन द्वारा पूर्व में निम्नलिखित मांगों को आपके समक्ष प्रेषित किया गया है। नंबर एक, कोरोना महामारी के दौरान मृत हुए सभी शिक्षक, शिक्षा मित्र, अनुदेशक एवं कर्मचारियों के परिवारों को एक करोड़ रुपए की आर्थिक सहायता दिए जाने को माननीय उच्च न्यायालय द्वारा उचित माना गया है। अतः इस महामारी के दौरान मृत सभी शिक्षक, शिक्षा मित्र, अनुदेशक एवं कर्मचारियों के आश्रितों को एक करोड़ रुपए की आर्थिक सहायता प्रदान की जाए।
सभी मृतक शिक्षकों के ऐसे आश्रितों को जो बीटीसी, बीएड, डीएलएड की योग्यता रखते हैं, उन्हें शिक्षक पात्रता परीक्षा से छूट देकर सहायक अध्यापक के पद पर नियुक्ति दी जाए। जो आश्रित उपरोक्त योग्यता नहीं रखते हैं तथा इंटरमीडिएट अथवा स्नातक हैं, उन्हें लिपिक के अधिसंख्य पदों पर नियुक्ति देकर लिपिक बनाया जाए। सभी मृतक शिक्षकों के परिवार को एक अप्रैल 2000 से पूछ 2005 से पूर्व लागू पुरानी पेंशन व्यवस्था के अंतर्गत पारिवारिक पेंशन दी जाए तथा मृतक शिक्षक के एनपीएस खाते में जमा संपूर्ण धनराशि मृतक के आश्रित को दी जाए। ऐसे सभी शिक्षक जो 60 वर्ष अथवा उससे कम आयु के थे, उनके परिवारों को शासनादेश के अनुसार ग्रेच्युटी की धनराशि प्रदान की जाए। नंबर पाँच, सभी मृतक तथा कार्यरत शिक्षकों को कोरोना योद्धा घोषित किया जाए। नंबर छः, कोरोना संक्रमण के कारण इलाज कराकर स्वस्थ हो चुके शिक्षकों के इलाज पर व्यय हुई धनराशि का भुगतान किया जाए। नंबर सात, पंचायत चुनाव में मतदान मतगणना से अनुपस्थित सभी बीमार शिक्षक कर्मचारियों के विरुद्ध प्रशासनिक कार्रवाई निरस्त की जाए। नंबर आठ, बेसिक शिक्षकों से शिक्षा के अधिकार अधिनियम के विपरीत गैर शैक्षणिक कार्य न लिया जाए तथा कोविड कंट्रोल में लगे शिक्षकों को कार्यमुक्त किया जाए। नंबर नाइन, मृतक शिक्षा मित्र, विशेष शिक्षक एवं अनुदेशक के आश्रित को भी नौकरी दी जाए। आपसे विनम्र अनुरोध है कि उपरोक्त मांगों पर शीघ्र अतिशीघ्र शासनादेश निर्गत किया जाए, अन्यथा की स्थिति में उत्तर प्रदेश प्राथमिक शिक्षक संघ आंदोलन करने को विवश होगा। तो साथियों, ये तो लेटर लिखा है हमारे जो उत्तर प्रदेश प्राथमिक शिक्षक संघ के अध्यक्ष हैं डॉक्टर दिनेश चंद्र शर्मा जी ने। इन्होंने ये तो प्रेस नोट दिया है, लेकिन इन्होंने एक लेटर इनको भी लिखा है जो प्रे, प्रेस विज्ञप्ति दी है, ये मैं आपको अब दिखा रहा हूँ। और ये पहले वाला जो लेटर था ये इन्होंने लिखा है राज्य परियोजना निदेशक को, आप देख सकते हैं यहाँ पर। इसके अलावा इन्होंने एक प्रेस नोट भी दिया है, प्रेस नोट भी इसी के संबंध में है। इसमें साफ-साफ लिखा है, शहीद शिक्षक एवं कर्मचारियों साथियों के परिवारों को लगभग 80 करोड़ रुपए अपने वेतन से देंगे बेसिक शिक्षक। तो ये इस प्रकार का इन्होंने एक प्रेस नोट भी दिया है। तो साथियों, इस प्रकार की वीडियो बनाने का प्रयोजन आप सभी को अपडेट से अवगत कराना है और मेरा उद्देश्य है कि सभी शिक्षकों को इस प्रकार की न्यूज़ मिलनी चाहिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे आप लाइक करें, साथ ही मेरे YouTube channel को भी सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।